अगर आपको लगवाना है तो आपको लगवाना है तो आप पाल के अंदर स्टार काई लेकर पर आज आपको लगवाना है तो इसके साथ एंद यह स्कॉर्पियो के अंदर लगने वाला है यहाँ पर आपको हाइपर्फोनिक की बैजिंग देखने को मिल जाएगे यहाँ पर हाइपर्फोनिक के जो ओफिशल पैज़ें उनके बारे में जो है इन्फोर्मेशन डियू यह लिंक्स दिये हुएं इसके साथ यहाँ पर आपको built-in chip मिलती है और amolded screen है DSPs के साथ आपको देखने को मिलेगा जो की digital signal processing unit रहता है इसके साथ आपको gorilla glass की protection मिल जाती है अब आप इसमें क्या क्या चीज़े run कर सकते हो वो चीज में आपको ज़रूर से check out करा देता हूँ प्ले स्टोर इसमें चलेगा फाइल मैनेजिंग है USB सपोर्ट है Gmail, Android, Google Plus, Navigation, Facebook, Reverse Camera, SWC means steering wheel के control buttons के साथ यह पुरा attached हो जाएगा SWC का मतलब यही होता है Wi-Fi चलेगा WhatsApp, Car Information आप देख सकते हो iPhone के साथ जो आपका Apple CarPlay है और Android Auto वाले features है वो आप easily इसमें यूज कर सकते है Full HD resolution का display रहेगा FM, AM, easy connecting features रहेगे इसमें आपको calendar मिल जाएगा, photo galleries बगेरा मिल जाएगे, YouTube रन कर सकते है, FM रन कर सकते है इसी के साथ बहुत सारी heavy heavy चीजे इसमें जो provide करी गई है, इसका कुछ interface इस परकार का रहता है, hypersonic का आपको यहाँ पर badging मिल जाती है इस तरीके का जो पूरा system रहने वाला है, यहाँ पर आपको hypersonic के बड़ी अवाले कुछ features देखने को मिल जाएगे, अगर मैं main main चीजों की बात करूँ तो यहाँ पर आपको पूरी जो mirror link technology वो देखने को मिल जाएगे, android auto, apple carplay जैसी connecting features देखने को मिल जाएगे, यह आपको 7 10 inches, 8 inches, 9 inches, 10 inches के multi-capacitive touch IPS screen के साथ मिलता है, मतलब आपकी गाड़ी का कोई भी inch हो, वो आराम से यह fit हो जाता है, यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर इसके wiring diagram वागेरा भी दिये हुए, किस तरीके से इसको fit करना, smart plus series है यह, और यह कुछ इसके models number लिखे हुए, ठीके ना, त इससे बिल्कुल भी बरदाश नहीं हो रहा है, इसको आप जल्दी से आप उपन करते हैं, मैं आप सभी को दिखाता हूँ, किस तरीके का इसका पूरा system रहने वाला है, भूपल के अंदर I guess क्या hypersonic पहली बार जो है, स्कॉर्क्य के अंदर लगा कर में बता रहा हूँ आपक आपको चीज दिखाऊंगा और इसके पेपर वर्क दिखाऊंगा, ultimate look, ultimate look, बहुत ही बड़िया looking आ रही है, perfection आप देखो, edges तक, बहुत ही बड़िया quality आपको hypersonic की, जो है, build quality में देखने को मिलेगी, कित्ती बड़िया finishing आ रही है, इसी के साथ, यहाँ पर अगर मैं इसके display की बात करूँ, तो display पे से जब हम पन्य निकालते हैं, भाई, बहुत ही अच्छी quality है, देखने में तो जो आपका normal studios आते हैं, वैसा ही लग रहा है, बड़िया पर आपको जो quality मिलेगी, मतलब gorilla glass के glass की, तो quality यार, हाथ से पकड़ने में आपको समझ में आई जाती है, जब स्टार कार डेकर में आओगे, तो आपको और जादा बड़िये तरीके से response मिलेगा, जब आप चीजों को चुओगे ना, पकड़ोगे, texture को feel करोगे, क्या चीज लगा रहा है और क्या चीज किस तरीके से लग रही है, वो स्टार कार डेकर में आपको अलगी पता चल आपका माइक सपोर्ट पूरा दिया हुआ है, इसके साथ क्वालिटी बहुत अच्छी इसमें प्रोवाइड करी गई है, जब यह Scorpio के अंदर लगेगा तो ultimate look आएगा, यह कुछ इसकी kits देखने को मिल जाती हैं, जिस भी model में यह लगे तो उसमें easily fit हो जाए, कोई भी दिक में रहने वाले हैं, यह आपकी pen drive लगे बगर है की slot दिया हुआ है, तो मिल आपको open करकी सब open to open आपको चीजे बताता है, तो इसका कंपा, माइक की व्यार्न जा रहा है क्वालिटी अच्छी है, इंड तेखो क्वालिटी बघी बड़ या क्वालिटी स्की यह माइक की रहने हो वाली है झाल झाल